दोस्तों, अगर आप भी Rahanne और धोनी को बेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं तो वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। भारतीय टीम का कमबैक कराकर भारतीय टीम के लिए 89 रन की पारी खेलकर अजिंक्य Rahanne भावुक हो गए और अपने बयान में दोस्तों कुछ ऐसा कह गए धोनी व Rohit पर कि सुनकर शायद आप भी इस दिग्गज को सलाम कर देंगे। आखिरकार अपने बयान में क्या बोले अजिंक्य Rahanne, उनके बयान का पूरा वीडियो आपको दिखाने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है, Rahanne, Rohit और कोहली इस मैच में तीनों में सबसे बेहतर टेस्ट बैट्समैन कौन नजर आया आपको? नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, WTC final एक ऐसा मुकाबला जिसके लिए 2 साल मेहनत की गई, लेकिन भारतीय क्रिकेट टीम के प्रदर्शन को देखकर हर कोई भौचक्का रह गया। सबसे पहले बात गेंदबाजी की करें तो ऑस्ट्रेलिया ने आते ही मैदान में न सिर्फ सबको तारे दिखा दिए बल्कि पहले दिन ही 300 से ज्यादा रन बना दिए थे। अब लक्ष्य बड़ा बनेगा सबको पता चल चुका था। ट्रेविस हेड का शतक आया और 163 रन की पारी। उधर स्मिथ साहब भी शतक लगा गए थे, जिसके चलते स्कोरबोर्ड पर 470 रन थे। ऊपर से भारतीय टीम के खेमे को तो देखिए, टॉप ऑर्डर मिलकर भी 50-60 तक नहीं बना पाया और वहां तक पहुंचते पहुंचते भी 4 विकेट गिर चुके थे। जीत की केवल एक ही किरण थी कि अब कुछ रन तो बन जाएं ताकि ऑस्ट्रेलिया के सामने एक सम्मानजनक लक्ष्य बन जाए और फिर वो आगे चलकर लीड देने का काम शुरू करें। लेकिन इसे संभव बनाने के लिए हमें बड़ी पारियों की दरकार थी और ये बड़ी पारियां केवल 2 या 3 खिलाड़ी ही निकाल पा सकते थे। वो थे रविंद्र जडेजा, अजिंक्य Rahanne और शार्दुल ठाकुर। और यकीन मानिए तीनों ने अपना अपना काम किया, सबसे ज्यादा बेहतर काम किया इस मैदान में दोस्तों अजिंक्य Rahanne ने। Rahanne की बात करें तो 129 गेंदों में 11 चौके और एक गगनचुंबी छक्का जड़कर पैट कमिंस के ओवर में इस खिलाड़ी ने बड़े शानदार तरीके से अपना पचासा पूरा किया और फिर आगे चलकर 89 रन भी बनाए। अफसोस इनका शतक रह गया 11 रन से, लेकिन ये 89 रन भी इंडियन टीम को 296 तक पहुंचाने में सबसे ज्यादा कारगर रहे। जड्डू 48 और ठाकुर भी 51 रन बनाकर गए थे, लेकिन Rahanne की ये क्लासिक पारी इंडियन टीम की इज्जत भी बचा गई और जीतने के रास्ते पर भी चढ़ा गई है हमारी गाड़ी को। अब भले ही ऑस्ट्रेलिया की टीम के सारे विकेट जल्दी ना मिले, लेकिन फिर भी हम लड़कर मैच में आगे बढ़ेंगे, ये तो कंफर्म है। अजिंक्य Rahanne कितने बेहतरीन बैट्समैन हैं, उन्होंने पिछले वक्त में हाल फिलहाल में हमें IPL में भी बताया जब उन्होंने कई धुआंधार पारियां खेली। और आज जब इंग्लैंड के ओवल के मैदान में हर कोई फ्लॉप रहा, तब Rahanne फिर से भारतीय टीम का समर्थन करते नजर आए, उनके लिए परफॉर्म करते नजर आए और इसी परफॉर्मेंस के बाद वो थोड़े भावुक भी हो गए। और आखिरकार Rahanne ने अपने बयान में धोनी व Rohit पर क्या कह दिया, चलिए आपको उनका भावुक बयान सुनाते हैं। दोस्तों, आपको बता दें, अजिंक्य Rahanne ने इतनी बेहतरीन पारी खेलने के बाद कहा, जब भी आप अपने देश के लिए खेलते हैं तो केवल एक मकसद लेकर ही मैदान में उतरते हैं, बेहतर से बेहतर खेलना है और हर सिचुएशन में से टीम को निकालना है। जब मैदान में मैंने कदम रखा तो देख चुका था कि हमारे सभी बड़े विकेट्स जा चुके हैं, लेकिन तब भी उम्मीद नहीं हारी, क्योंकि टीम को जिताने का मकसद जो था हाथों में।
हमने 2 साल मशक्कत करी है यहाँ तक पहुँचने के लिए, अब हम ऐसे नहीं जा सकते। केवल इसी जज्बे के साथ बल्लेबाजी करता चला गया। लेकिन मैं यह बात को भी भली भांति जानता हूँ कि इंग्लैंड के मैदानों में आपको टेस्ट में टेस्ट की तरह खेलना पड़ेगा। अगर आप वनडे या T20 का अंदाज अपनाएंगे तो शायद आप ट्रैप भी हो सकते हैं और यही गुण तो मैंने अपने कप्तान महेंद्र सिंह धोनी से सीखा है, इस बार के आईपीएल में भी और उससे पहले भी। मैं खुद को खुशनसीब मानता हूं कि ऐसे कप्तान के अंडर मुझे वनडे में भी खेलने का मौका मिला, अब आईपीएल में भी और कभी टेस्ट मैचेस में भी। शायद उनकी कप्तानी का ही नतीजा है कि आज ये पारी भी आ पाई इतने प्रेशर में, वरना शायद ये भी मुमकिन ना होता। लेकिन इस पारी को समर्पित मैं अपने फैंस को करना चाहूंगा जो ऐसे मोड़ पर भी हमें चीयर कर रहे हैं। उम्मीद है इस मैच को हम किसी भी हाल में जीत पाएं। दोस्तों, Rahanne का यह बयान बहुत कुछ बयान करता है, खास तौर पर धोनी पर उन्होंने जो कहा वो दिल जीतने वाला है। लेकिन आप सभी Rahanne की पारी को खास तौर पर 10 में से कितने नंबर देंगे नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा और सब्सक्राइब भी कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। धन्यवाद।